Hello friends, welcome to Yadnya Investment Academy. Good morning. aaj ki taaza khabar में आपका स्वागत है। पहले हम बात करेंगे ग्लोबल न्यूज़ के बारे में, फिर कुछ इंडिया स्पेसिफिक एंड कुछ ऑब्वियसली रिजल्ट्स काफ़ी ज़्यादा हैं, तो रिजल्ट स्पेसिफिक न्यूज़ के ऊपर ज़्यादा थोड़ी बात रहेगी आज तक। ठीक है, स्टार्ट करने से पहले वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। आज भी एक छोटा सा नॉलेज सेक्शन है तो वो ज़रूर देखिएगा। और रेड ये कूपन कोड अभी भी वैलिड है, 60% discount on model portfolios. लगातार 3 दिन हो गए हैं इंडियन मार्केट्स को रेड में, <laughs> बहुत रेयर हो रहा है आजकल लास्ट एटलीस्ट एक साल में तो। तो तीन, आ, लगातार, आ, 3 दिन की वजह से, आ, red is a colour of opportunities, right. तो रेड कूपन कोड ये अभी भी वैलिड है, 60% discount on model portfolio, Stockometer, Fundometer. तो ज़रूर एक बार investyadnya dot in website अगर तक नहीं चेक की है अभी तक, एक बार ज़रूर चेक कीजिए, बहुत इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं वहाँ पे। ठीक है, स्टार्ट करते हैं ग्लोबल न्यूज़। तो सब ग्लोबली अब सब अच्छा हो गया है <laughs> एक दिन में, राइट। तो मंडे के सब मार्केट्स डाउन, सब फॉल्स के बाद आ, अगर हम आज देखें तो इंडियन मार्केट्स थोड़ा डाउन था, minus zero point two three percent I think Nifty down था। बट ओवरऑल अगर हम ग्लोबल मार्केट्स ज़्यादा भी गिरे थे तो वो ऊपर भी आए हैं। तो जैसे आ, स्टार्ट करते हैं सबसे पहले जापान इंडेक्स से, <laughs> जिस पहली बात नहीं करते थे बट उसकी वजह से ही सारे ट्रिगर हुआ, बट वो जो है 10% से ज़्यादा अप क्लोज हुआ। उसके बाद यूएस मार्केट्स की बात करें तो नैस्डैक 2% अप था, एस एंड पी 500 भी ऑलमोस्ट 2% अप था और डाउ जोन्स भी 1.5% के आसपास अप था। वोलेटिलिटी इंडेक्सेस सारे के सारे वापस गिर गए, बहुत बड़े थे सब, जो है वापस जो है वो थोड़े नॉर्मलाइज हुए हैं, राइट। तो everything is back to normal, right. तो वो सब आ, जो येन रिलेटेड जो इश्यूज थे, <laughs> राइट, और आ, वो सब ऐसा लग रहा है कि अब कोई उसके बारे में बात नहीं कर रहा है। That's how, right, global markets work these days. और बहुत ज़्यादा एक ट्रिगर के ऊपर रहते हैं, फिर देखते हैं वो कितना डीप है, नहीं होता है तो फिर वापस नॉर्मल हो जाता है। तो वो ऐसा लग रहा है कि वो इशू जो था एक पासिंग इशू था, nothing major, but definitely US का एक रिसेशन दिमाग में है मार्केट के कि क्या आ सकता है because of the some numbers which are coming little bit not expected. तो वो चीज़ डेफिनेटली एक और दिमाग में रहेगी। And Israel and Iran tension, Middle East में जो टेंशन है और which is increasing every day, right, तो that is definitely these two are the major things currently I think जो market has in their mind. ठीक है, एक्सपेक्टेड है कि इंटरेस्ट रेट कट होगा सितंबर में, 0.25 की तो ऑलमोस्ट 100% प्रोबेबिलिटी मानी जा रही है। कुछ ऐसा भी बोला जा रहा है कि 60% प्रोबेबिलिटी जो वहाँ पर एनालिस्ट कवर करते हैं उसमें 60% प्रोबेबिलिटी कि 0.5% से भी इंटरेस्ट रेट कट हो सकते हैं अगर जिस तरह के नंबर्स यूएस मार्केट के आ रहे हैं और एक थोड़ा स्लो डाउन ज़्यादा एक्सपेक्टेड लग रहा है तो वो भी चीज़ें हो सकती हैं, राइट। तो ये सारी चीज़ें जो है ओवरऑल रही।
Crude oil को समझ नहीं आ रहा है कि क्या है, क्योंकि एक तरफ थोड़ी रिसेशन की बातें हो रही हैं और एक तरफ मिडल ईस्ट में टेंशन है, राइट, और Iran is a big producer of oil, right. तो वो दोनों चीज़ें उसकी वजह से क्रूड ब्रेंट अगर है जो अराउंड 76 करंटली चल रहा है, राइट, तो as I said it doesn't have a direction कि जब रिसेशन की टेंशन ज़्यादा आती है तो वो गिर जाता है, जब मिडिल ईस्ट में टेंशन ज़्यादा बढ़ जाती है तो वो बढ़ जाता है। तो वैसा ही बेसिकली वो थोड़ा चल रहा है। इंडिया में एक home owners में जो बजट में थोड़ा सा एक बिग शॉक दिया था, removal of indexation benefit for real estate, right, वो वापस लेके आए हैं, मतलब ग्रैंडफादर किया है, वापस नहीं लेके आए हैं, उसको ग्रैंडफादर किया है। मतलब क्या कि पहले ये था कि भाई ट्वेंटी थर्ड ऑफ जुलाई के बाद जो भी आ, सेलिंग नहीं, जो भी आपको फाइलिंग होगी, राइट, उसमें सब में इंडेक्सेशन बेनिफिट नहीं मिलेगा। लेकिन अब ये कर दिया है कि ट्वेंटी थर्ड जुलाई तक, राइट, गवर्नमेंट ने ट्वेंटी थर्ड जुलाई तक, अब उसको पार्लियामेंट में पास करवाना पड़ेगा, बट ट्वेंटी थर्ड जुलाई तक जितनी भी प्रॉपर्टी सेल हुई हैं उनको इंडेक्सेशन बेनिफिट मिलेगा, बट बाद में जो ट्वेंटी थर्ड जुलाई के बाद जो सेल हो रही है उनको नहीं मिलेगा। तो ट्वेंटी थर्ड जुलाई तक अगर आपने प्रॉपर्टी सेल की है, पहले की है, राइट, और उसका रिटर्न फाइलिंग करना है तो उसमें आपको इंडेक्सेशन बेनिफिट आ, मिलेगा, राइट, ऑन द आपको ऑप्शनल है रहेगा, मतलब आप इंडेक्सेशन ले भी सकते हैं, और फ्लैट 12.5% जो एक दूसरा ऑप्शन जो अभी करंट है विदाउट इंडेक्सेशन बेनिफिट का भी ऑप्शन जो है वो लिया जा सकता है। ये लास्ट को एक अपकमिंग न्यूज़ है, more details we will understand, और अगर कुछ होगा तो I will update you more about it. बहुत इंटरेस्टिंग एक कमेंट ऑटो सेक्टर के ऊपर नितिन गडकरी जी ने, यूनियन मिनिस्टर जो है रोड ट्रांसपोर्ट हाईवे के, ही सेड कि hundred percent ethanol run cars, तो एक ऐसी हाइब्रिड कार्स जो हंड्रेड परसेंट इथेनॉल और इलेक्ट्रिक हाइब्रिड अभी जो कार आती हैं वो दो तरह की आती हैं, इलेक्ट्रिक प्लस पेट्रोल, ठीक है, या फिर पेट्रोल प्लस सीएनजी। तो ये दो तरह की हाइब्रिड कार्स करंटली इंडिया में हैं। 2022 में टोयोटा ने एक फ्लेक्स इंजन व्हीकल क्रिएट की थी जिसमें उन्होंने कहा था कि भाई हंड्रेड परसेंट इथेनॉल या फिर and plus electric, electric plus hundred percent ethanol, इस तरह की कार उन्होंने बनाई थी, ठीक है। और अब एक्सपेक्टेड है, मतलब as per the minister, even Tata's, Suzuki, Bajaj, TVS और Hero cars and bikes, they all are working on flex engine bikes and four wheelers, right. And उसमें ये माना जा रहा है कि भाई this will be very big boost to ethanol industry, right, because specially sugar companies plus जो है एग्रीकल्चर uh, फार्मर्स के लिए काफ़ी बड़ा बूस्ट रह सकता है, क्योंकि एक alternate source of income create हो जाएगा clearly for them, apart from specially from these kind of crop, sugar है, कॉर्न है या फिर वीट है, तो उसमें ये काफ़ी ज़्यादा इथेनॉल प्रोड्यूस प्रोडक्शन के लिए यूज़ होने लग गया है ये सारी चीज़ें। और अगर इस तरह की कार्स वगैरह ये डेवलप होता है तो ये बहुत बड़ा एग्रीकल्चर इकोनॉमी को बूस्ट का एक्सपेक्टेड है। और अगर ये चीज़ें चलती हैं और वर्क करती हैं जो एक्सपेक्टेड है वैसा, राइट, और ज़ीरो एमिशन की बात हो रही है तो वो काफ़ी बड़ा बूस्ट जो है इंडियन मार्केट को हो सकता है। Let's see how it works, but that's what the thought process was. कि और इसका as I said prototype already Toyota ने क्रिएट किया हुआ है। uh, काफ़ी ज़्यादा इस बारे में बात होती है कि जो फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स हैं, राइट, इंडिया से कंसिस्टेंटली पैसा निकल रहा है, राइट। अगर हम लास्ट एक डेढ़ साल देखें तो काफ़ी पैसा जो है वो हमने कल भी डिस्कस किया था, कुछ 1.3 lakh crore, right, something like that, I think मेरे को याद नहीं है exact number, but something like that, एक कंसिस्टेंटली पैसा निकल रहा है। तो sectorwise ये ट्रेंड कैसा है, राइट, sectorwise कहाँ से ज़्यादा पैसा जा रहा है और कहाँ आ रहा है फॉरेन इंस्टीट्यूशंस का, राइट। तो एक अच्छा इंटरेस्टिंग चार्ट मिला ऑन मनी कंट्रोल, तो उन्होंने बताया कि जुलाई में जिस सेक्टर को नेट फ्लो मिला, इनफ्लो मिला, जो सबसे बड़े हैं उसमें IT, metals and mining, auto, health care, telecom and consumer services, ये सेक्टर एंड थोड़ा कैपिटल गुड्स, ये सेक्टर्स को नेट इनफ्लोज मिला है जुलाई में फ्रॉम FIIs. जो नेट आउटफ्लोज है वो सबसे ज़्यादा हुआ financial services, power sector, FMCG and construction, वहाँ से मेजरली आउटफ्लो रहा from perspective of foreign institution investor. तो ये थोड़ा सेक्टर स्पेसिफिक चीज़ है कि भाई फॉरेन इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर किस सेक्टर को ज़्यादा दिख रहे हैं, तो एक थोड़ा सा insight I just wanted to give you. ठीक है, Ola Electric का IPO I think चल रहा है, 4 टाइम्स ओवर सब्सक्राइब, 4.26 टाइम्स ओवर सब्सक्राइब हो चुका है, राइट। और जीएमपी जो है वो ऑलमोस्ट जीरो है, तो we are not analysing this IPO as as of now, but जैसे जैसे इसके रिजल्ट्स वगैरह आएंगे तो डेफिनेटली एक इंटरेस्टिंग बेट रहेगी, स्पेशली हमारा जो इलेक्ट्रिक व्हीकल पोर्टफोलियो है, ग्रीन एनर्जी है, तो डेफिनेटली एक हमारे थॉट प्रोसेस में शॉर्टलिस्ट में तो ये रहेगी ही कंपनी। तो डेफिनेटली मेरे को लगता है कि we will start reviewing it as it gets listed. IPOs हम mostly we tell people to avoid, ठीक है, तो इसीलिए we are not analysing it as such. अगर आपको फिर भी लगता है कि we should analyse any of the IPOs तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में डाल दिया करें, क्योंकि हम करते हैं, ऐसा नहीं है, एनालाइज तो करते ही हैं, we never recommend to buy, but analyse करते हैं just for the sake of it to tell people about it. ठीक है, तो अगर आपको लगता है कि एनी IPO कोई इंटरेस्टिंग है, आपका इंटरेस्ट है, तो ज़रूर उसको कमेंट सेक्शन में लिखिए, तो we will try to make a video on it. ठीक है, Tata Power, अब रिजल्ट्स के बारे में बात कर लें, स्टार्ट कर देते हैं। Tata Power का रिजल्ट आया, काफ़ी बड़ी कंपनी है, हमारे मॉडल पोर्टफोलियो में है। रिजल्ट अच्छा आया, रेवेन्यू जो है अगर हम ईयर ऑन ईयर की बात करें तो 12% का ग्रोथ हुआ है। पैट जो है वो 31% का ग्रोथ हुआ है, राइट। एक्सेप्शनल आइटम्स के अलावा, मतलब वैसे तो 4% बोलते हैं, राइट, लेकिन 31% का एक्चुअल ग्रोथ है और क्यू ऑन क्यू भी 7% का ग्रोथ है पैट में। तो पैट जो है वो अच्छा इंक्रीज हुआ है, ऑर्डर पाइपलाइन भी इंप्रूव हुई है, राइट। और राइट ओवरऑल जो है सिक्स पॉइंट वन गीगावाट की कैपेसिटी जो है उनकी करंटली क्लीन और ग्रीन एनर्जी की हो चुकी है और 5.3 गीगावाट के अंडर एग्जीक्यूशन है, राइट। जो उनका ईपीसी सोलर रूफटॉप वगैरह का बिजनेस है उसमें भी ऑलमोस्ट साढ़े पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए की पाइपलाइन है। दे आर सेइंग कि हम 20% मार्केट शेयर का थॉट प्रोसेस में हैं, 20% मार्केट शेयर हम करेंगे। नेट डेट थोड़ा बड़ा है कंपनी का, Q on Q thirty eight thousand crore से फोर्टी टू थाउजेंड करोड़ रुपीस का हुआ है because of capex. Plant capex F Y twenty five में बीस हज़ार करोड़ का है, राइट। कंपनी ने एक आठ सौ तीस करोड़, एट थर्टी करोड़ रुपीस का एक हाइड्रो पावर प्लांट में फोर्टी परसेंट स्टेक भी लिया है जिसका नाम है खोर लोचू, राइट। ये हाइड्रो पावर प्लांट जो है इन्होंने भूटान में इसमें almost eight thirty crore rupees invest किए हैं, राइट। इसमें फोर्टी परसेंट स्टेक जो है इस कंपनी में लिया है इन्होंने, राइट। तो ये सारी चीज़ें, तो ओवरऑल एक अच्छा रिजल्ट Tata Power का रहा और एक्सपेक्टेड भी है, काफ़ी फोकस एरिया है, बहुत बड़ा डिमांड है इंडिया का इलेक्ट्रिसिटी में, तो काफ़ी ज़्यादा इस पर गवर्नमेंट का फोकस भी है और एक्सपेक्टेड है जैसे जैसे हमारी जीडीपी ग्रोथ होगी तो हमारे लिए पावर जो डिमांड है काफ़ी बड़ा है और ग्रीन एनर्जी फोकस जो है उसकी वजह से ये सारी चीज़ें अच्छी चल रही हैं। Blue Star का रिजल्ट भी आया, अगेन मतलब एक्सपेक्टेड था, बहुत अच्छा quarter because of huge heat wave in India, तो ज़बरदस्त एसी का जो सेल है इस बार हुआ है और वो यहाँ पर दिख भी रहा है। 29% ईयर ऑन ईयर ग्रोथ कंपनी ने दिया है और पैट जो है ऑलमोस्ट 100% ग्रोथ हुआ है पैट का। ऑर्डर बुक भी जो है ऑलमोस्ट चौदह परसेंट से जो है कंपनी की ईयर ऑन ईयर बढ़ी है, तो काफ़ी इंप्रेसिव रिजल्ट है। एक ऐसी कंज्यूमर ड्यूरेबल कंपनी कंसिस्टेंटली रही है। Blue Star का भी डिटेल एनालिसिस भी किया था रिसेंटली, तो एक ऐसी कंसिस्टेंटली कंपनी रही है हमारी आ, जो बहुत अच्छा परफॉर्म किया है। मतलब उनका जो ईपीसी सेगमेंट है जो कि टाटा के वोल्टास के पास भी है, but that has not done so well, but Blue Star का वो बिजनेस अच्छा किया है। उनमें रेलवे वगैरह में भी थोड़ी प्रेजेंस है उनके, वहाँ पर भी एसी वगैरह में, कमर्शियल एसी वगैरह में वो काम करते हैं, राइट। और ओवरऑल उनके एयर कंडीशन का बिजनेस भी जो है अच्छा रहा है। तो एक कंज्यूमर ड्यूरेबल सेक्टर में एक ऐसी कंपनी रही है जिसके रिजल्ट्स और ओवरऑल परफॉर्मेंस भी स्टॉक का थोड़ा सा एक आउटस्टैंडिंग रहा है। मैं आउटस्टैंडिंग बहुत बड़ा वर्ड कह रहा हूँ, but outstanding in the sense कि बाकी सब, अगर हम बाकी कंपनीज वर्लपूल देख लें, वोल्टास देख लें, वो सब चीज़ें देख लें, उस हिसाब से ये कंपनी का परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा है। टीवीएस मोटर का रिजल्ट्स भी आया, अगेन कंसिस्टेंटली ये कंपनी है, मेरे को हमेशा सरप्राइज करती है, एक ऑटो सेक्टर की कंपनी जो बहुत कंसिस्टेंटली अच्छा परफॉर्मेंस दे रही है, राइट। ईयर ऑन ईयर की बात करें, अगर हम वॉल्यूम की बात करें तो 14% का volume growth, right. Q on Q में 2% का वॉल्यूम ग्रोथ, रेवेन्यू जो है 16% से बढ़ा है, एबिटा 26% से बढ़ा है, नेट प्रॉफिट 23% से बढ़ा है, मार्जिन भी इंप्रूव हुआ है, राइट। और एक्सपोर्ट्स में फिर से अच्छा कर रहे हैं हम, एक्सपोर्ट्स में they are consistently doing well, चौदह परसेंट जो है ओवरऑल ग्रोथ रहा है इनका। आ, आ, जैसे मैंने बताया कि वॉल्यूम का, उसमें से स्कूटर्स जो हैं वो ज़्यादा ग्रो हुए हैं 19% से, मोपिड 16% से ग्रो हुए हैं। ईवी जो है उनका सेल जो है वो 34% से 52,000 व्हीकल ऑलमोस्ट उन्होंने ईवी की बेची हैं इन Q1, राइट। और तो ओवरऑल काफ़ी एक अच्छा उनका एज आई सेड कि एक कंपनी 2-wheeler में मतलब compare to others have consistently done well and stock has also performed decently well. Solar Industries one of the stock portfolio में है हमारे। Um, again a very very good result uh, they have. Uh, profit has improved very very well. जो प्रॉफिट है वो ऑलमोस्ट 78% से ईयर ऑन ईयर बढ़ा है, सॉरी 49% से ईयर ऑन ईयर बढ़ा है, और majorly because of the रो lower raw material cost. Raw material cost जो है वो बहुत डिक्रीज हुई है, ऑलमोस्ट 10% का डिक्रीज हुआ है ईयर ऑन ईयर, और उसकी वजह से ही मेजरली, um, जो, और सॉरी 10 से ज़्यादा, हाँ ऑलमोस्ट 10%, 10 से ज़्यादा का एक्चुअली 15-17% का ग्रोथ आप चेंज डी ग्रो हुआ है, और उसकी वजह से सिंस मटेरियल कंज्यूम्ड कम हुआ है और उसकी कॉस्ट कम हुई है, उसकी वजह से प्रॉफिट जो है वो काफ़ी अच्छा इंप्रूव हुआ है, जबकि रेवेन्यू बढ़ा नहीं है। अगर हम टॉप लाइन देखें तो सिर्फ 1% का ही ग्रोथ है टॉप लाइन में, राइट। बट प्रॉफिट्स जो हैं वो बहुत बढ़िया तरह जो है कंपनी के ओवरऑल इंक्रीज हुए हैं because of the cost numbers, right. Revenue में एक चीज़ इंटरेस्टिंग है, वो है डिफेंस का रेवेन्यू बढ़ा है, राइट। डिफेंस का रेवेन्यू जो ओवरऑल, आ, सेल का परसेंट था, अगर हम देखें Q one F Y twenty four में लास्ट ईयर तो 9% था, अब वो 12% हो गया, ठीक है। तो ये एक इंटरेस्टिंग, आ, उनका थॉट प्रोसेस मतलब रहा है हमारा। तो जो कोल इंडिया से जो रेवेन्यू आ रहा है उसका परसेंटेज कंसिस्टेंटली डिक्रीज हो रहा है। अब वो पहले 16% था, अब 14% हो गया है, तो वहाँ से उनकी ग्रोथ कम है, आ, कोल इंडिया से, बट, आ, वो जो सारा जो गेन मतलब जो लॉस हो रहा है वहाँ पर वो डिफेंस जो है वो काफ़ी अच्छा कर रहा है फॉर देम, ठीक है। ऑर्डर बुक भी बहुत ज़बरदस्त ग्रो हुई है। अगर हम ईयर ऑन ईयर की बात करें तो 78% से ऑर्डर बुक ग्रोथ हुई, क्वार्टर ऑन क्वार्टर थोड़ी कम हुई है, आ, मतलब डिक्रीज हुआ है actually, but year on year order book has done very very well, right. तो सारी चीज़ें, even exports have done very well for them. तो काफ़ी इंटरेस्टिंग कंपनी है, defence play, chemical play, right. एक तरह का मोनोपोली बिजनेस है इन, uh, एक्सप्लोजिव्स, uh, इंडिया में, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग कंपनी है। As, as I said part of the portfolio, we closely watch it, uh, interesting play है ओवरऑल। बाटा का रिजल्ट भी आया, अगेन, uh, कॉस्ट वगैरह की वजह से, um, जो ओवरऑल, uh, प्रॉफिट जो है वो इम्प्रूव हुए, uh, 63%, uh, लेकिन जो सेल है, uh, वो एक्चुअली डाउन थी, 1.4% से कम हुई है overall, uh, sale, right. 33 store, franchisee store जो है कंपनी ने ऐड किए हैं for them. PI Industries again one of our model portfolio stock, अच्छा रिजल्ट आया, राइट। ओवरऑल 17% का ग्रोथ है, रेवेन्यू में, सॉरी नेट प्रॉफिट में कंपनी का।
Um, from revenue perspective also I think it is almost 7-8% का उनका जो टोटल ओवरऑल ग्रोथ है। Um, not big, but, um, again the chemical sector has that headwinds, specially overall global, uh, slow down वगैरह की वजह से, तो वो चीज़ें वहाँ पर रही हैं। But profits have improved again majorly because of cost of material consumed decreasing, तो वो काफ़ी डिक्रीज हुआ है और उसकी वजह से, अ, जो प्रॉफिट्स हैं वो एक अच्छा 17% के आसपास का ग्रोथ उसमें दिखा है। गुजरात गैस का भी रिजल्ट आया, वॉल्यूम्स इंप्रूव हुए हैं, रेवेन्यू उसकी वजह से इंप्रूव हुआ है, वॉल्यूम 19% से इंक्रीज हुए हैं, राइट, और उसकी वजह से रेवेन्यू में इंप्रूवमेंट हुआ है। But again because of that cost of material has also increased, तो गैस का जो कॉस्ट है वो भी इंक्रीज हुआ है लास्ट ईयर के पर्सपेक्टिव और ईयर ऑन ईयर के पर्सपेक्टिव एज वेल, राइट। तो उसकी वजह से जो ओवरऑल, आ, जो प्रॉफिट है, आ, अगर हम ईयर ऑन ईयर देखें तो काफ़ी अच्छा इंप्रूव हुआ है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर डिक्रीज हुआ है profit because of increase in cost of raw material and, uh, quarter on quarter, जबकि रेवेन्यू थोड़ा सा बढ़ा है, ठीक है, बिकॉज एंड, uh, आई डोंट, uh, तो ये सारी चीज़ें बेसिकली उसमें रही हैं from Gujarat gas companies perspective, ठीक है। सो ये मेन मेन रिजल्ट्स थे, बहुत सारे रिजल्ट्स और भी आए हैं, बट मेजर मेजर जो major companies which we cover at least, तो थोड़ा बहुत अपन हम जानते हैं, थोड़ा सा अच्छे से समझा सकता हूँ, that we have I have tried to cover here quickly, बहुत क्विकली, बहुत छोटी सी एक स्टोरी है, नॉलेज सेक्शन बहुत बड़ा नहीं कर रहा हूँ आज क्योंकि ऑलरेडी टाइम रिजल्ट्स में काफ़ी खा लिया है, राइट। तो काफ़ी एक क्विकली एक ये डी मुथुक जी ने एक स्टोरी शेयर की थी, एक, अ, ट्विटर हैंडल है, काफ़ी आई एम श्योर आप काफ़ी सारे लोग जानते होंगे उनको, काफ़ी फेमस एक बहुत बड़े, अ, अ, ट्विटर पे ही gives lot of motivation from long term investing perspective, right. तो बहुत इंटरेस्टिंग उनका एक, आ, ये स्टोरी उन्होंने बताई थी। तो आजकल ओलंपिक्स चल रहा है, राइट, तो we talk, we see lot of great stories, right, कि जोकोविक एंड, uh, इंडिया में म-, uh, मनु भाकर, राइट। सो बहुत interesting interesting stories we get, right, कि how people have, uh, reach that pinnacle of success and, uh, तो वो चीज़ यहाँ पर बहुत इंटरेस्टिंग एक स्टोरी हमें समझनी है कि कैसे ये सारी चीज़ें होती हैं, and we should always be thankful to, to, to almighty, right, और to God for all the, uh, things they have done. तो ये लिखो, my cousin was born in a mountain village in French Alps, like many other he started ski before reading, right. So, uh, I am a good skier, uh, skier and skier, I don't know, <laughs> right? But I am, I remember the humiliation when I was 14 and he was 6, seeing him surpass me, right? तो इनका कजन था, तो वो 6 साल का था, वो बहुत अच्छा करता, इससे, इनसे अच्छा करता। Swift as a bullet, young age he made it to world championship of his age bracket. Boy, he was fast. His career came to an abrupt end a decade later. One injury at a time. First he incurred his, injured his ankle, then he broke his knee. A few more injuries later, he retired too young. From him, I learned that skiers that you see on TV, the fastest racer in the world, didn't get there because they were the fastest. They got there because they were the fastest of those who didn't get injured into retirement. In skiing and in life in general, it's not the best ones who succeed. It is the best ones of those who survive. Right? So luck as a factor, right, we should never ever underestimate it, right? In investing, in our lives, in sports, तो we should never ever underestimate, underestimate it, right? तो अभी जैसे अभी one of our wrestler, right, I forgot her name, right, तो 8-2 से she was ahead, she got injured and she lost the bout, right? Um, वो कैरोलिना मारिन, राइट, तो, uh, badminton player, again she was ahead, first set she won, second set she was ahead, right, injured, went out. तो ये सब स्टोरीज मतलब हम ओलंपिक्स वगैरह में ये सब हमने देखी हैं, तो यही चीज़ हमें समझते हैं, राइट, कि it is not the best ones who have, who have got the gold, silver और, uh, bronze, right? It is the best ones of those who survive, right, who didn't get injured, or who were lucky they didn't get injured, right? तो ये सारी चीज़ें, और ये इन्वेस्टिंग में भी है, राइट? हम बहुत सारी चीज़ें हम करते हैं, बहुत सारे डिसीजंस लेते हैं हम इन्वेस्टिंग रिलेटेड, और sometimes sometime work, sometime doesn't work, we get into wrong time, we get out wrong time. हमें कभी ऐसे एक पैसे की ज़रूरत आ जाती है जब हमें बिल्कुल नहीं आनी चाहिए, we were not prepared for it on all those things, right? और वी टेक सम डिसीजंस, कोई ऐसा रियल एस्टेट ले लिया जो पैसा डेड हो गया, जो बिल्कुल एक्सपेक्टेड नहीं था, बहुत अच्छा बिल्डर था बट पैसा नहीं चला, राइट? सो ये सारी चीज़ें हैं कि इट इज़ नॉट सक्सेसफुल। जैसे, अ, बहुत सारे लोग सक्सेसफुल इन्वेस्टर्स की जब हम बात करते हैं तो वो भी ऐसे ही हैं, they are not the best ones, right? They are the best ones of those who survive, right? तो लक फैक्टर जो है वो हमेशा हमारे साथ रहता है, तो ये चीज़ हमेशा हमें ध्यान रखनी चाहिए। तो that is what I wanted. तो ये वैसे तो इन्वेस्टिंग से रिलेटेड नहीं था, बट बहुत अच्छा लगा मुझे, स्पेशली ओलंपिक्स से रिलेट हो रहा था, तो I thought I will talk to you about this. Have a great time ahead दोस्तों। ज़रूर investyadnya वेबसाइट अगर आपने नहीं देखी है तो एक बार ज़रूर देखिए। मॉडल पोर्टफोलियो, स्टॉकोमीटर बहुत इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट्स हैं। आपको पता है हम और कुछ सेल नहीं करते, we just sell our products on YouTube. We never partners with anyone. We are very, we try to keep ourselves as much as unbiased and transparent as we can. तो उसके लिए सिर्फ एक ही रेवेन्यू सोर्स है, and that is our products on investyadnya dot in. तो do check it out and, uh, अगर कोई भी फीडबैक वगैरह है तो वो ज़रूर वो भी बताइए। Have a great time ahead. जय हिंद।